Good morning students, this is Srishti Upadhyay, faculty of Praxis Vidyapeeth Rudhauli. बच्चों, आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे chapter number eight, popular beliefs and religious debates. तो बेटा, अभी तक हमने बहुत सारी बातें पढ़ ली हैं मेडिवल पीरियड के बारे में। एम्पायर कैसा हुआ करता था, टाउन, ट्रेडर्स, ठीक है, क्राफ्ट्समैन, आर्किटेक्चर वगैरह सब कुछ हमने देख लिया है। और इस चैप्टर में स्पेशली हमको देखना है कि पॉपुलर बिलीफ्स यानी कि धर्म से रिलेटेड लोगों की आस्था कैसी थी, किसमें थी, कैसे कैसा, अ, किस तरह से समाज था, धार्मिक समाज स्पेशली, तो उन सारी बातों पे हमको डिस्कस करना है। सो स्टार्ट करते हैं। आप लोग बुक ओपन कर लीजिए, page number seventy six, chapter popular beliefs and religious debates. सबसे पहले इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन में देखेंगे the medieval period in India was to open a new chapter in the history of religious development. Bharat में जो मेडिवल पीरियड था बेटा, मेडिवल पीरियड आप लोग समझ रहे हो, स्टार्टिंग से ही पढ़ते चले आ रहे हो, ठीक है। तो उसने रिलीजियस डेवलपमेंट, धार्मिक सुधार जो कह सकते हैं या धार्मिक उन्नति में बहुत ज़्यादा विकास हुआ। किस टाइम पे? मेडिवल पीरियड में। Marked by the appearance of new cults and also the transformation of the pre existing religions. क्यों, कैसे डेवलपमेंट हुआ और क्यों डेवलपमेंट हुआ, तो देखिए पहली बात तो कुछ नए नए विचार उभरे, नए नए धर्म गुरु, अ, हुए कह सकते हैं, नए नए धर्म उभरे, ठीक है। और कुछ पहले से प्री एग्जिस्टिंग में जो पहले से ही कुछ धर्म थे, धार्मिक विचार लोगों के अंदर पहले से ही था, साथ ही साथ कुछ नए धर्म भी आए, नए नए विचार उभरे, जिससे धर्म को बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिला। On the one hand, new religious beliefs and cults arose the Sikhism, like Sikhism. और एक तरह से नए धर्म भी उभरे, ठीक है, नए, अ, ग्रुप ऑफ हम कह सकते हैं कि एक तरह से समुदाय होता है ना, तो एक नया समुदाय उभरा सिखिज्म, सिख धर्म, ठीक है। तो ये मेडिवल पीरियड में ही उभरा था। Bhakti movement and Sufism, Bhakti movement means भक्ति आंदोलन, भक्ति की काव्यधारा कह सकते हैं। आंदोलन मतलब ऐसा नहीं जो प्रोटेस्ट होता है, विरोध होता है, उस तरह से नहीं, एक भक्ति का हम सब कह, कह सकते हैं बाढ़ आना, भक्ति में सब लोग लीन हो जाएं उस तरह से, ठीक है। एंड सूफी, सूफी, अ, सूफीज्म मतलब ये भी भक्ति से ही रिलेटेड है। On the other hand there were efforts to the reform the caste based rigid, uh, rigid Hinduism. दूसरी तरफ क्या था, बहुत सारे प्रयास किए जा रहे थे कि जो हिंदू धर्म से रिलेटेड, आपको पता है ना, पहले वर्ण विचार था, वर्ण विचार में कास्ट सिस्टम बनाया गया था, ब्राह्मण, वैश्य, शूद्र एंड क्षत्रिय, है ना। तो इस हिंदू धर्म के इस, अ, रिजिड जो कड़ी, अ, धर्म से रिलेटेड जातिगत प्रथा थी, जाति सिस्टम था, इसको ख़त्म करने के लिए बहुत सारे सुधार किए जा रहे थे।
आगे देखेंगे। Saints and reformers like Kabir, Nanak and Mirabai etcetera preached concept like oneness of God and equality among human beings. ठीक है, अब सेंट्स साधु महात्मा जैसे कि, या समाज सुधारक कह सकते हैं या साधु महात्मा कह सकते हैं इनको, जैसे कबीर हो गए, नानक हो गए, मीराबाई, ठीक है, ये लोग समय समय पर बहुत सारे लोगों के अंदर उपदेश दिए, लोगों को उपदेश बताए और ये बताया कि भगवान एक है, ये जाति पाति और ये भेदभाव जो है ये सब गलत है। तो कुछ समाज सुधारक और कुछ साधु संत हुए जिन्होंने बहुत सारा भाषण दिया, बहुत सारा उपदेश दिया, लोगों को समझाया कि ये वननेस ऑफ गॉड के बारे में बताया, भगवान एक है, ईश्वर एक है। This made people see things a different light and also shaped the way people thought. इस तरह से लोगों को जो देखने का, चीज़ों को जो देखने का नज़रिया था वो बदला, क्योंकि लोग उनको उपदेश दे रहे थे। साधु महात्माओं के उपदेश से क्या असर पड़ा लोगों के ऊपर कि उनके सोचने का नज़रिया थोड़ा सा बदला। All this led to far reaching changes in the society which was dominated by the rigid caste system and the inequalities based on it. अब क्या हुआ, इन उपदेश से, इन साधु महात्माओं की बातों से लोगों के अंदर परिवर्तन हुआ और जो हिंदू धर्म का रिजिड कास्ट सिस्टम था, कह सकते हैं कठोर जातिगत प्रथा थी, इसमें थोड़ा-थोड़ा सुधार हुआ और नए-नए हम कह सकते हैं धार्मिक सुधार हुए। तो इंट्रोडक्शन में आप क्या समझे कि मेडिवल पीरियड ऑफ इंडिया जो था वो उस टाइम पे बहुत ज़्यादा धार्मिक सुधार हुए, धार्मिक डेवलपमेंट हुए और कैसे बहुत सारे समाज सुधारक, बहुत सारे साधु महात्मा, जैसे आपको नानक का नाम बताया गया, कबीर का नाम बताया गया और मीराबाई का नाम बताया गया, इन लोगों ने प्रीच किया, मीन्स उपदेश दिया लोगों को कि भगवान एक है, आप लोग जातिगत भेदभाव करके गलत कर रहे हैं, ऐसा सब कुछ नहीं होना चाहिए, जिससे बहुत सारे सुधार हुए। अब belief system and syncretic cults, ठीक है, during the medieval period 800 to 1800। Belief system means क्या होता है? आस्था, ठीक है। तो सिंक्रेटिक कल्ट्स मीन्स होता है बेटा ये समकालिक पंथ, ठीक है। उस टाइम का जो पंथ था, लोगों का विचार जो था, एक रास्ता जो अपनाए थे कि हमको इसी हिंदू धर्म, मुस्लिम धर्म, ठीक है, इस टाइप का जो पंथ था, तो उसी हिसाब से लोगों का विश्वास हुआ करता था, आस्था हुआ करता था मेडिवल पीरियड में। और मेडिवल पीरियड 800 टू 1800, यही तो है टाइम पीरियड। अब भक्ति मूवमेंट, सबसे पहले हम पढ़ेंगे भक्ति मूवमेंट, यानी कि आपने देखा ना स्टार्टिंग में कि भक्तियाँ, भक्ति मूवमेंट एंड सूफिज्म दो भाग थे, ठीक है। ये जो बिलीफ सिस्टम था, जो भक्ति करने का तरीका था, दो भाग था इसका। एक सूफी काव्य धारा हुआ करती थी जिसे सूफिज्म कहा जाता है, और एक था भक्ति मूवमेंट, यानी कि भक्ति आंदोलन कह सकते हैं इसको, ठीक है। तो अलग-अलग करके इसको पढ़ेंगे। सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे बेटा भक्ति मूवमेंट।
The concept of bhakti और devotion to God was not a new concept in Hinduism. Hindu धर्म में ये जो भक्ति, भक्ति का मतलब होता है डिवोशन टू गॉड, ठीक है, भगवान की भक्ति, भगवान में आस्था रखना, भक्त और भगवान के बीच में जो रिलेशनशिप होता है, ठीक है, उसे कहा जाता है भक्ति। तो ये जो भक्ति का कॉन्सेप्ट था ये हिंदू धर्म के लिए कोई नया नहीं था बेटा। It finds mention in the holy scriptures, in the Puranas, the Upanishads, ठीक है, Purana, Upanishad and the Bhagavad Gita written in the ancient times. तो हिंदू धर्म के लिए भक्ति का मतलब कोई नई बात नहीं थी। भक्ति तो बहुत पहले टाइम से जान रहे थे लोग, जैसे कि भगवत गीता के थ्रू, पुराणों के थ्रू, उपनिषद हिंदू धर्म में होता है ना, हिंदू धर्म के पवित्र ग्रंथ हैं सारे, तो इन सारी बुक्स के थ्रू लोगों को पहले से ही भक्ति के बारे में पता था, भक्ति क्या होती है, ठीक है। एनीवे फिर क्या होता है, there is also mention of three marg और पथ फॉर अटेनमेंट ऑफ मोक्ष और salvation, namely the ज्ञान मार्ग, पथ ऑफ नॉलेज, कर्म मार्ग, पथ of duty and the bhakti marg, पथ, पाथ ऑफ डिवोशन। ध्यान दीजिएगा, लोगों को पहले से ही पता था भक्ति क्या होता है, ठीक है। भक्ति मूवमेंट में क्या हुआ, मेडिवल पीरियड में जब भक्ति मूवमेंट चला, यानी कि नए-नए डेवलपमेंट होने लगे, तो लोगों को पहले से ही धर्म के बारे में पता था, भक्ति के बारे में पता था, लेकिन फिर भी क्या हुआ, तीन रास्ते बनाए गए, ठीक है, मोक्ष के लिए। मोक्ष मतलब कह सकते हैं मुक्ति, कि हर एक व्यक्ति जन्म मरण के बंधन से मुक्त हो जाए, उसके लिए तीन रास्ते बनाए गए। कौन कौन से? एक था ज्ञान मार्ग, पाथ ऑफ नॉलेज, ठीक है, एक था कर्म मार्ग, पाथ ऑफ ड्यूटी, और एक था भक्ति मार्ग, पाथ ऑफ डिवोशन। समझ गए होंगे आप लोग। तो भक्ति मूवमेंट में ये तीनों रास्ते बताए गए थे मोक्ष पाने के लिए, ठीक है, मुक्ति पाने के लिए। आगे देखेंगे, Bhakti emphasized aspects like equality irrespective of caste, ठीक है, क्रीड, कलर एटसेट्रा। अब ये जो भक्ति थी ये बहुत सारी चीज़ों से ऊपर थी, ठीक है। भक्ति अभी भी जहाँ होती है वो सारे चीज़ों से ऊपर होती है बेटा, चाहे किसी भी चीज़ की भक्ति हो। तो रंग, रूप, भेदभाव, जो जातिगत भेदभाव होता है, इन सारी चीज़ों से ऊपर होता था भक्ति। भक्त तो सारे जाति के लोग हो सकते हैं, चाहे कोई भी कलर हो, कोई भी कास्ट हो उनका, ठीक है। तो भक्ति में कोई भेदभाव नहीं होता था या अभी भी नहीं होता है। And virtues of kindness of heart and mind devotion to one God, ठीक है, monotheism, freedom from all kinds of ritualism and preaching in the language of the common people. क्या मतलब था भक्ति का कि किसी भी जातिगत भेदभाव से, ठीक है, किसी भी पंथ, एक विशेष पंथ को लेके चलना कि नहीं हम सूफी काव्यधारा को लेके चल रहे हैं, हम हिंदू धर्म को लेके चल रहे हैं, हम मुस्लिम धर्म को लेके चल रहे हैं, हम सिखिज्म को लेकर के चल रहे हैं, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों से परे था भक्ति, इन सारी चीज़ों से परे होता है भक्ति। भक्ति का मतलब कि मन में क्या हो, सद्गुण भरे हों, मन में क्या भरे हों, दया दया भरी हो, ठीक है, और भक्ति हो एक भगवान के लिए, सबका क्या हो, एक ईश्वर को सब लोग माने, उसी में भरोसा करें और सारे तरह की बुराइयों से दूर रहें, ठीक है, और एक ही भाषा में कह सकते हैं कि लोगों को समझाएं। ऐसा नहीं है कि बहुत हाई कॉमन पीपल की भाषा में बोला जाए, बहुत ज़्यादा हेड और बहुत ज़्यादा लो समाज में ना हो, ऐसा कुछ ना हो कि बहुत कोई ऊंचा है बहुत कोई नीचा है, सब लोग बराबर का स्थान पाएँ। आगे देखेंगे डेवलपमेंट टू साउथ इंडिया, ठीक है, नयनर्स एंड अलवर्स। तो इससे पहले हम लोग इन्फो कैप्सूल पढ़ लेते। इन्फो कैप्सूल में दिया हुआ है बेटा the followers of Bhakti school, ठीक है, जो भक्ति स्कूल के फॉलोअर्स थे, फॉलोअर्स मतलब अनुयायी होते हैं, जैसे कि हम हैं आपके टीचर हैं तो आप लोग हमारे फॉलोअर हो, ठीक है, हमारी बात सुन रहे हो। ऐसे ही जो भक्ति धर्म के हम कह सकते हैं भक्ति मूवमेंट के जो फॉलोअर्स थे उनको दो भाग में डिवाइड किया गया था। एक तो बेटा सगुण, सगुण means believers of God with a form and Nirgun believers of formless God. Underline this and learn this at this time. इसी टाइम याद रख लीजिए, जो भक्ति काव्य धारा थी बेटा, जो भक्ति कह सकते हैं कि स्कूल्स होते थे, उनको दो पार्ट में बांट दिया गया, एक सगुण काव्य धारा, एक निर्गुण काव्य धारा। अब ये जो सगुण काव्य धारा है इसका मतलब है कि भगवान जो होते थे, जो जैसे हम लोग भी सगुण काव्य धारा के हैं, क्योंकि हम लोग भगवान की पूजा करते हैं तो एक पर्टिकुलर रूप होता है ना, भोलेनाथ की पूजा करते हैं, बजरंगबली की पूजा करते हैं तो उनकी मूर्ति होती है, उनका फोटो होता है, या कुछ भी हम मंदिर जाके पूजा करते हैं ना, तो सगुण काव्य धारा के जो भी लोग होते थे वो भगवान के रूप की पूजा करते थे, भगवान का एक रूप होता था, और अभी भी है जो भी लोग सगुण काव्य धारा के होंगे। लेकिन ये जो निर्गुण काव्य धारा है वो फॉर्मलेस गॉड, अनंत है, भगवान का कोई रूप नहीं है, भगवान का कोई शक्ल सूरत नहीं है, ठीक है, तो ऐसे लोग निर्गुण काव्य धारा के कहलाते थे। सो एनीवे आपको समझ में आया होगा निर्गुण काव्य धारा क्या है और सगुण काव्य धारा क्या है। सगुण ये जो है believer of God with a form, भगवान का रूप होगा, मतलब भगवान को देख करके उनकी पूजा करना, अब साक्षात नहीं, फोटो के थ्रू, मूर्ति के थ्रू। और एक ऐसे लोग जैसे भगवान का कोई मूर्ति नहीं है, जैसे आप लोग मुस्लिम धर्म में देखते हैं, उसमें भगवान की कोई मूर्ति नहीं होती है। तो अब आगे देखेंगे development in South India. South India में कैसे डेवलपमेंट हो रहा है, धर्म का विकास कैसे हो रहा है, और सबसे पहले साउथ इंडिया में ही धर्म बढ़ता है आगे, साउथ इंडिया से फिर धीरे धीरे नॉर्दर्न पार्ट में भी फैल जाता है, ठीक है, ये जो भक्ति है। तो साउथ इंडिया में बढ़ेगा अगर तो सबसे पहले नयनर्स एंड अलवर्स, ठीक है, दो फॉर्म में ये दो ग्रुप हैं लोगों का, समझ लीजिए ये दो क्या हैं, भक्तों का ग्रुप है, भक्तों का समूह है, ठीक है, और कुछ नहीं है। ये जो आपको यहाँ पे नयनर्स एंड अलवर्स दिख रहे हैं ये भक्तों का समूह है। तो पढ़ लेते हैं। Around the early medieval period, the Bhakti cult arose in South India and from there it spread to North India.
अर्ली मेडिवल पीरियड में, मतलब मेडिवल पीरियड की जब स्टार्टिंग टाइम थी तो उस टाइम पे जो भक्ति कल्ट, भक्ति कल्ट, कल्ट मीन्स होता है पंथ, ठीक है, पंथ मीन्स आप समझ लीजिए रास्ता। तो भक्ति का जो रास्ता था बेटा वो सबसे पहले स्टार्ट हुआ साउथ इंडिया में, और साउथ इंडिया से फिर ये धीरे धीरे फैल गया नॉर्थ इंडिया में। Okay, the greatest proponents of bhakti in South India were the Nayanars, worshippers of Shiv, and the Alvars, worshippers of Vishnu. Underline this, ठीक है। अब जो ग्रेटेस्ट प्रोपोनेंट्स थे, ठीक है, जो ग्रेटेस्ट हम कह सकते हैं कि भगवान के भक्त थे, वो कौन थे, बताया जा रहा है कि जो मेन प्रचारक थे, एक ग्रुप बनाना लोगों का, तो वो था भक्ति in South India. South India में जब भक्ति, अ, स्टार्ट हुई या फेमस हुई ऐसे ग्रुप के रूप में, प्रचार के, प्रचार प्रसार के फॉर्म में, तो दो लोगों का ग्रुप था। एक तो नैनर्स थे जो भगवान शिव को पूजा करते थे, और दूसरे, अ, दूसरा ग्रुप था बेटा अलवर्स। अलवर्स ऐसे लोग थे जो भगवान विष्णु की पूजा करते थे, ठीक है। तो आपको दो ग्रुप ऑफ पीपल दिख रहा है, दो ग्रुप ऑफ हम कह सकते हैं कि भक्ति ग्रुप दिख रहा है। तो कौन कौन सा ग्रुप है, एक है नैनर्स और एक है अलवर्स। नैनर्स क्या कर रहे हैं, भगवान शिव को मानते थे, भगवान शिव की पूजा कर रहे थे, और जो अलवर्स थे वो भगवान विष्णु की। और ये दोनों लोग, मतलब दोनों ग्रुप जो था साउथ इंडिया से शुरू हो रही है भक्ति और धीरे-धीरे नॉर्थ इंडिया तक फैलेगी। आगे देखेंगे, Nayanars and, uh, the Nayanars and the Alvars emphasized ardent love for Shiv and Vishnu as means of attainment of salvation. अब ये जो नैनर्स और अलवर्स थे ये भगवान शिव या भगवान विष्णु की पूजा करते थे, तो इनका पूजा करने का मतलब था साल्वेशन, मोक्ष पाने के लिए, ठीक है, मुक्ति पाने के लिए। ब-, धर्म मरण, ये जो जन्म मरण होता है, ठीक है, पाप पुण्य, इन सारे बंधनों से बचने के लिए, मोक्ष पाने के लिए ये लोग पूजा करते थे। Around 12 Alvars and 63 Nayanars had started this movement in the Tamil region. Tamil region या दक्कन रीजन, ठीक है, तो साउथ इंडिया की बात हो रही है, ठीक है बेटा। तो साउथ इंडिया में तमिल रीजन में, अ, जो अलवर्स थे वो 12 थी उनकी संख्या, जो नैनर्स थे 63 थी उनकी संख्या, 63 थी। और इस ग्रुप में जो था ये मूवमेंट स्टार्ट हुआ, भक्ति आंदोलन क्या हुआ, शुरू हुआ साउथ इंडिया से। All of them came from different backgrounds like potters, ठीक है, traders, untouchables, Brahmins and local chief. Underline this. आपको सबसे पहले बताया गया था कि जो भक्ति मूवमेंट होता था ये क्या था बेटा, लोगों में जाति जाति पाति का जो भेदभाव था, या कह सकते हैं जो कल्ट सिस्टम था, जो भी कलर क्रीड की बातें थी, इन सारी चीज़ों से भक्ति परे होती थी, या अभी भी है, जो लोग भक्त हैं वो लोग भेदभाव नहीं कर रहे हैं, सही मायने में जो लोग भक्त हैं, ठीक है, ढोंगी नहीं है अगर।
तो क्या बताया जा रहा है, ये जो अलवर्स एंड नैनर्स के ग्रुप थे तो इनमें कुछ अलग-अलग नहीं था कि बस एक ही ब्राह्मण समाज के हैं या क्षत्रिय समाज के हैं, अलग-अलग ग्रुप के लोग आते थे। जैसे पॉटर्स, बट बर्तन बनाने वाले, ट्रेडर्स व्यापारी, अनटचेबल्स जिनको छू नहीं सकते, शूद्र कह सकते हैं, है ना। ब्राह्मण अगर वर्ण विचार के हिसाब से देखें तो छुआ छुआछूत की भावना किससे रखी जाती थी, शूद्र से, जो सबसे नीचे कैटेगरी के लोग होते थे। ब्राह्मण्स एंड लोकल चीफ्स, ये सारे लोग आते थे इन दोनों ग्रुप में, अलवर ग्रुप में भी एंड नैन्नर ग्रुप में। तो आपको समझ में आ रहा होगा भक्ति का मतलब। अब आगे देखेंगे, some of the popular saints of this group were Appar, ठीक है, संबंदर, पेरियालवर, ठीक है, एंड नमानवल, नमा, नमालवर। तो ये कुछ लोगों के ग्रुप का नाम है, ठीक है, ये कुछ ग्रुप का नाम है जो कि इस, इन सारे ग्रुप में शामिल होते थे। कौन-कौन से, अलवर और नैन्नर में। आगे देखेंगे, यहाँ बॉक्स में इंपॉर्टेंट है आदिगुरु शंकराचार्य, इनका नाम आप लोगों ने सुना होगा। He was one of the important religious leader born in Kerala around seventy, uh, 788. He propagated religious monotheism of Aditya, uh, Advait philosophy, which means that Atman is a part of the Brahman. ठीक है, तो आदिगुरु शंकराचार्य जो थे वो भी एक इम्पॉर्टेंट रिलीजियस लीडर थे, एक धार्मिक गुरु थे, एक धर्म गुरु थे। आदिगुरु शंकराचार्य कौन थे? धर्म, एक धर्म गुरु थे जो कि केरला में पैदा हुए थे, सेवन हंड्रेड एट्टी एट ईसा पूर्व कह सकते हैं। और उन्होंने धर्म को बहुत आगे बढ़ाया और उनका कहना था कि जो आदिवात जो धर्म है वो ब्राह्मणों का एक पार्ट है, ठीक है, ये ब्राह्मण लोगों को ज़्यादा बढ़ावा दिए थे। तो ये हो गया। आगे देखेंगे डेवलपमेंट इन नॉर्थ इंडिया। हमने डेवलपमेंट इन साउथ इंडिया में देख लिया कि भक्ति कैसे बढ़ी। दो लोगों का ग्रुप था, अलवर एंड नैनर। एक ग्रुप था भगवान शिव को मानता था, एक ग्रुप भगवान विष्णु को मानता था। और ये लोग हर एक धर्म से, हर एक ग्रुप से आते थे। अगर वर्ण विचार की बात करें, अगर जाति की बात करें, तो हर एक जाति से इन ग्रुप में लोग आ रहे थे। अलवरों की संख्या जो थी वो ट्वेल्व थी, नैनर की संख्या सिक्सटी थ्री थी। और ये लोग जगह जगह पर उपदेश देते थे और मोनोथेसिज्म में बिलीव करते थे, एक भगवान है, ठीक है, एक ही भगवान को मान रहे थे। तो ये भी बेटा जो यहाँ बॉक्स में बताया गया है आदिगुरु शंकराचार्य, ये भी क्या थे, ये भी मोनोथेसिज्म में विश्वास करते थे, एक भगवान में। आगे देखेंगे नॉर्थ इंडिया में कैसे भक्ति डेवलपमेंट हो रहा है। तो देखिएगा बाय the thirteen century, तेरहवीं शताब्दी में the Bhakti movement had started making inroads in the North India, which was witnessing major social and religious changes under the influence of ब्राह्मणिकल हिंदुइज्म, ठीक है, इस्लाम एंड सूफिज्म। अब क्या होता है, थर्टीन थर्टीन सेंचुरी में यानी कि तेरहवीं शताब्दी में भक्ति मूवमेंट जो है नॉर्थ इंडिया में भी फैलने लगता है और उसमें बहुत सारे धार्मिक और हम कह सकते हैं सामाजिक सुधार होते हैं। बहुत सारे धार्मिक और सामाजिक सुधार जो हैं उसके गवाह भी हैं, आज भी गवाही करते हैं। तो उसमें बहुत सारा था ब्राह्मणिकल हिंदू हिंदुइज्म, मतलब ब्राह्मण लोगों का एक ग्रुप था, इस्लाम मुस्लिम लोगों का एक ग्रुप था, मुस्लिम लोग इस्लाम को मानते थे, है ना, एंड सूफिज्म, सूफी काव्यधारा। With the rise of towns and trade, new social groups were gaining importance. जैसे जैसे ट्रेड और टाउन्स का विकास हुआ, आपने देखा होगा ना ट्रेड और टाउन वाले चैप्टर में कि नए नए ट्रेड और टाउन बन रहे थे, तो साथ ही साथ क्या था, सामाजिक ग्रुप भी बन रहा था, लोगों के सामाजिक ग्रुप भी उभार आ रहे थे, लोगों के नए नए ग्रुप भी बाहर आ रहे थे। So they were seeking for a religion which would appeal to them and ensure them a place in society. अब क्या हुआ, नए नए टाउन्स बन रहे थे, नए नए ट्रेडर्स आ रहे थे, ठीक है, लोग समाज में सुधार हो रहा था, एक नया ग्रुप उभर करके बाहर आ रहा था। तो नया ग्रुप बाहर आने का मतलब क्या है, फिर वो लोग अपने लिए एक धर्म खोजते थे, एक ऐसा रास्ता कि उसको वो मानेंगे, फिर हिरार्किकल आर्डर में उनकी पीढ़ी वही मानेगी, आगे चल के वो पूरा कंटिन्यू होता चला जाएगा। तो I hope आप लोग समझ रहे होंगे कि लोग एक धर्म अलग क्यों बनाते थे, एक अलग रास्ता क्यों अपनाते थे, जिससे समाज में उनका एक अलग जगह बन जाए, ठीक है। तो इस तरह से साउथ कह सकते हैं नॉर्थ इंडिया में धीरे धीरे धर्म का या भक्ति का विकास हुआ। इम्पॉर्टेंट भक्ति सेंट, अब हमको कुछ महत्वपूर्ण भक्तों के बारे में पढ़ना है, कौन कौन से महत्वपूर्ण भक्त साधु थे, ठीक है, मेडिवल पीरियड में। तो most of the Bhakti saints and followers came from various social and caste backgrounds including peasants, artisans, weavers, traders and even Brahmins. Some of the important Bhakti saints are mentioned below. अब भक्ति सेंट्स जो थे, जो साधु महात्मा होते थे बेटा, ये हर एक ग्रुप से बिलोंग करते थे, ऐसा नहीं है कि किसी एक पार्टिकुलर ग्रुप से आ रहे हो, ठीक है। अब इनमें हर एक ग्रुप के लोग थे, जैसे किसान भी थे, कलाकार भी थे, जुलाहे भी थे, व्यापारी भी थे, आपको पहले ही पता ना, बर्तन बनाने वाले, इवन ब्राह्मण भी हुआ करते थे। जो भी साधु महात्मा होते थे, जो भी उपदेश देते थे लोगों को, तो ऐसा नहीं था केवल ब्राह्मण या कोई हेड सोसाइटी का ही पर्सन भक्ति सेंट बन सकता, हर एक ग्रुप का, हर एक जाति के लोग होते थे, ठीक है। तो एक यहाँ पे सेंट का नाम दिया है, एक दो हम लोग आज डिस्कस करेंगे, फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले है देख लीजिए रामानुज, ठीक है, रामानुज एक सेंट का नाम है, एक साधु का नाम है मेडिवल पीरियड के।
Ramanuj was a Bhakti saint from South India who advocated the Bhakti Marg, ठीक है। तो रामानुज कौन थे बेटा? एक भक्ति सेंट थे, एक साधु थे, एक महात्मा थे साउथ इंडिया के, जिन्होंने भक्ति मार्ग को बताया, भक्ति का मार्ग क्या है उसको सही से उन्होंने डिस्कस किया। He was a worshipper of Lord Vishnu and emphasized that love and devotion were necessary for worship of God, ठीक है। तो वो भगवान विष्णु के भक्त थे। रामानुज कौन थे? साउथ इंडिया के एक साधु थे, एक महात्मा थे। उन्होंने भक्ति का मार्ग बताया, वो भ-, भगवान विष्णु के भक्त थे और उन्होंने बताया कि भक्ति के लिए, भगवान की पूजा के लिए प्रेम का होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, और भगवान की भक्ति करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये थे रामानुज, इनके बारे में मैंने आपको बता दिया। अब है रामानंद, ठीक है, गुरु रामानंद या कह सकते हैं साधु हैं ये भी। Ramanand was a follower of Ramanuj. अब रामानुज के फॉलोअर थे, यानी कि कह सकते हैं उनके शिष्य थे। कौन? रामानंद। तो ये भी रहे होंगे भगवान विष्णु के ही भक्त, जब उन्हीं के फॉलोअर है, उनके गुरु जिसके रहेंगे उसी के तो रहेंगे। He was born in Allahabad in a Brahmin family and was a worshipper of Lord Vishnu. वो इलाहाबाद में पैदा हुए थे एक ब्राह्मण परिवार में। रामानंद जो थे इलाहाबाद में पैदा हुए थे एक ब्राह्मण परिवार में, और वो भी भगवान विष्णु को मानते थे, चूँकि उनके गुरु रामानुज भी किसको मानते थे बेटा? भगवान विष्णु को मानते थे, इसीलिए। He was the first reformer to preach in Hindi. वो पहले ऐसे सुधारक थे, समाज सुधारक। अब देखिए साधु महात्माओं को समाज सुधारक भी कहा जाता है बेटा, क्योंकि वो बहुत तरह से सोसाइटी में रिफॉर्म्स करते हैं। ये जाति पाति वाला, ये कलर, क्रीड, इन सारी बातों को वो लोग मिटाते थे, एक भगवान को बताते थे और लोगों को भेदभाव करने से रोकते थे। इसलिए उनको क्या कहा जा रहा है, साधु महात्मा के साथ साथ समाज सुधारक भी कहा जा रहा है। तो वो पहले ऐसे सुधारक माने जाते हैं, ऐसे उपदेश देने वाले माने जाते हैं जो कि हिंदी में अपना उपदेश देते थे, ठीक है। He preached the message of Hindu Muslim unity. और वो हमेशा से हिंदू मुस्लिम यूनिटी यानी कि हिंदू मुस्लिम भाई भाई, हिंदू मुस्लिम में एकता का मैसेज देते थे, ठीक है। Universal brotherhood, universal brotherhood means भा-, भाईचारा, पूरी दुनिया में संसार में सब लोग क्या हैं, एक दूसरे के भाई हैं, भाईचारे का संदेश देते थे, हिंदू मुस्लिम एकता का संदेश देते थे। साथ ही साथ tolerance and complete surrender to one God, इसके बाद सहनशीलता को महत्व देते थे, सहनशीलता के बारे में बताते थे। और एक ही भगवान, ऐसा नहीं है कि बहुत सारे भगवान की पूजा करने के बारे में इनकी आस्था थी, ये भी एक ही भगवान को बनाते थे कि पूरी तरह से हमारी जो भक्ति है, हमारी जो आस्था है, वो एक ही भगवान को समर्पित होनी चाहिए, ठीक है। Kabir and Ravidas were among his famous disciples, ठीक है। तो कबीर और संत रविदास का नाम आप लोगों ने सुना था, सुना होगा।
अभी भी बहुत फ़ेमस हैं ये सारे सेंट्स। तो ये लोग इनके बहुत ही प्रसिद्ध शिष्य थे। किसके? गुरु रामानंद के। आप लोगों ने पढ़ा भी होगा कि कबीर के गुरु कौन थे? गुरु रामानंद। संत रविदास के गुरु भी कौन थे बेटा? गुरु रामानंद। तो रामानंद किसके फॉलोअर थे? किसको मानते थे? गुरु रामानुज को, ठीक है। भगवान विष्णु को मानते थे, हिंदू मुस्लिम एकता के बारे में बताते थे, ठीक है। तो इस तरह से दो सेंट्स के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया है आज के वीडियो लेक्चर में। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम लोग चैतन्य के बारे में पढ़ेंगे और भी जो फेमस सेंट्स हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। साथ ही साथ कबीर के बारे में हमको केस स्टडी करनी है, सूफीज्म के बारे में पढ़ना है। तो अभी तो हम लोग भक्ति मूवमेंट पढ़ रहे हैं ना बेटा। तो इस चैप्टर में हमारे मेन उद्देश्य क्या है पढ़ने का? हमारा मेन उद्देश्य यह है कि मेडिवल टाइम पीरियड में कैसा था, लोगों का विश्वास कैसा था, भक्ति को कितने पार्ट्स में बांटा गया था, ठीक है। तो भक्ति करने का जो कह सकते हैं ब्रांच था वो तो दो था, एक सूफी काव्य धारा, एक भक्ति काव्य धारा। भक्ति काव्य धारा भी दो ब्रांच में बेटा, सगुण काव्य धारा है, निर्गुण। सगुण मीन्स भगवान का रूप हो, रूप के हिसाब से पूजा करें जैसे हम लोग करते हैं, और एक निर्गुण मीन्स बिना फॉर्म के, भगवान का कोई रूप नहीं है, ठीक है। आप एक आ, कह सकते हैं कि इंस्टेंट गॉड का, यूनिवर्सल पावर का आप लोग पूजा करिए, लेकिन उसका कुछ रूप नहीं है। तो इस तरह से हमने इंट्रोडक्शन पढ़ लिया। अब हम लोग इस भक्ति वाले को, भक्ति मूवमेंट को कंप्लीट करके फिर सूफी सूफी मूवमेंट को पढ़ेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पहले इसी को कंटिन्यू करेंगे। तब तक आप लोग इसको रिवाइज करिए अच्छे से, कहीं पे दिक्कत हो तो पूछिएगा। थर्ड यूनिट टेस्ट भी आपके होने वाले हैं, उसकी तैयारी करते रहिए, ठीक है। Thank you.